एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आप सभी बच्चों का आज की इस वीडियो में हमारा स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BBMKU UNIVERSITY में FYUGP Sem-1। आप सभी बच्चों का 16 और 18 अप्रैल को बेसिकली एग्जाम है AEC Hindi का। तो आप सभी बच्चों का AEC Hindi के जो कह सकते हैं एग्जाम में जो जो सवाल पूछे जाएंगे वो पूरा सिलेबस मैंने आप सभी बच्चों को कंप्लीट करवा दिया था। अगर आपने उस प्लेलिस्ट को नहीं देखा, जाइए मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या फिर चैनल पर भी प्लेलिस्ट बना हुआ वहाँ पर भी जाके आप क्या कह सकते हो उस वीडियो को सारा देख लीजिएगा, आपका कंप्लीट सिलेबस वहाँ पर क्लियर हो जाएगा। अगर आप पूरा सिलेबस देख लीजिएगा आपको 50 में से 50 अंक आराम से वहाँ से कवर हो जाएगा। और आप सभी बच्चों को बता दूं कि आपका पेपर जो होगा वो सब्जेक्टिव ज़्यादा होगा और ऑब्जेक्टिव एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं बेसिकली, ये चार क्वेश्चन अगर आएगा तो 4 नंबर का, ठीक है। और 50 नंबर का पेपर है, 2 घंटे का आपको समय मिलने वाला है, ठीक है। देखिए तो वो सारा का सारा मैंने टॉपिक कंप्लीट कर दिया। इससे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक वीडियो मैंने अपलोड किया था, आज हमारा ये दूसरा वीडियो है। अगर आपको आज का ये हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर नहीं हुआ है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप, Facebook page का लिंक मिलेगा, जहां पर आप हमसे जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। कोई भी अपडेट आएगा तो शेयर किया जाएगा एज यूजुअल, ठीक है। देखिए क्या है, आपको पूछा जाएगा संक्षेपण। देखिए संक्षेपण मतलब ही क्या होता है, कोई भी चीज़ को शॉर्ट में लिखने का तरीका, यानी जो शॉर्ट लिखने का तरीका होता है वही संक्षेपण कहलाता है। एक कोई क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, आपको बोलेगा इसका संक्षेप में इस कहानी का मतलब समझाओ। जैसे यहाँ बताया हुआ है कि भारत की जो हमारी सभ्यता है, दर्शन और हमारी जो प्राकृतिक सौंदर्यता, उस पर जो हमेशा विदेशी जो रहते हैं वो सदैव क्या रहते हैं, मुग्ध रहते हैं। और पर आज ना केवल हमारी हम जो हैं भौतिक समृद्धि में और ना ही ज्ञान के क्षेत्र में हमारा कोई भी महत्वपूर्ण स्थान है, ये बताया हुआ है, जिसके आनंद में हमारे मानवता के लिए जहाँ उसने संस्कार प्राप्त किया, जहाँ सबसे पहले ज्ञान, ज्ञानोदय उदय हुआ है और जहाँ पर प्रकाश पाकर दुनिया प्रकाशित हुई, उसी देश में हम नंगे भूखे निरक्षर और प्रमुख अधिवासी हैं। हम अपने पूर्वजों के गौरव को हास्यास्पद बनाए। हमने इस दुनिया में अपनी और देश की उपेक्षा देखी सुनी। क्या देश को हम पर अभिमान होगा? क्या हम यह जो अभिमान हम अनुभव कर पाएंगे? हमें आज अपनी प्रतिज्ञा करनी होगी कि हम अपने देश की महान परंपरा कायम रखेंगे और अपने जो कह सकते गौरव को अनुरूप बनाएंगे। देखिए ये हमारे पास एक कुछ प्रश्न दिया हो सकता है। अब ये क्वेश्चन किसी भी प्रकार का हो सकता है, नो डाउटली इस प्रकार होगा। आपको कुछ भी दिया हो रहा है, कोई कहानी दिया हो रहेगा, बोला जाएगा कि इसको संक्षेप करिए। संक्षेप मतलब है तो शॉर्ट रूप में लिखिए। तो शॉर्ट रूप में लिखने सबसे पहले क्या करना है, आपको शीर्षक लगाइएगा। शीर्षक है हमारे पास यहाँ पर वर्तमान भारत और हमारा कर्तव्य। हम लोग भारतवर्ष में सभ्यता और जो ज्ञान का जो आलोक हुआ था वो सर्वप्रथम हमारे भारत से ही हुआ था, परंतु आज हम भौतिक समृद्धि और ज्ञान विकास में नगण्य सा हो चुके हैं। भारतीय अभावग्रस्त, निरक्षर और प्रमुख है, अतः इसे शीघ्र हमें अपने महान पूर्वज जो अतीत हमारे गौरव के अनुरूप उठाना हमारा लक्ष्य है। और ये टोटल कितने शब्द में लिखा गया है, तो टोटल 35 शब्दों में इसका उत्तर लिखा गया है। तो इस प्रकार संक्षेपण मतलब ही क्या हो गया कि कहानी को शॉर्ट करके जितना लिख सकिएगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। अब देखिए आपके सिलेबस में पल्लवन मेंशन है, जिसे इंग्लिश में शायद एम्पलीफिकेशन में भी कहा जाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, पल्लवन का पूछा जाएगा परिभाषा। तो किसी भी सुगठित एवं गुम्फित विचारधारा अथवा जो भाव के विस्तार को ही क्या कहा जाता है हमारे पास, पल्लवन के नाम से जाना जाता है। यानी कम से कम शब्दों अथवा एक वाक्य में कहे अथवा लिखे गए जो भाव या विचार होते हैं उसमें इतनी स्पष्टता तो नहीं रहती है कि हम क्या करें, हर तरह के जो लोग हैं उन्हें आसानी से समझा सकें। इसलिए एक सधे लेखक का बड़ा गुण यह है कि वो कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बातों को लिखता है। अंग्रेजों में बैकन और हिंदी में पंडित रामचंद्र रामचंद्र शुक्ल जी का कहना है, ऐसे गद्य लेखक थे। कविता में तो इस प्रकार के लेखन की गुंजाइश अधिक है, परंतु जब गागर में सागर जैसी चेष्टा, यानी आपको ये हमारे मुहावरे है, गागर में सागर जैसी चेष्टा की जाती है तो उसमें साधारण लोगों के लिए अर्थ की स्पष्टता जो रहती है वो नहीं रह जाती है। ऐसी स्थिति में विचार अथवा जो भाव के तार तार को अलग कर तारतम्य के साथ समझाने के लिए एक कुशल व्याख्या की आवश्यकता पड़ती है। इतना ही नहीं, हिंदी में ही ऐसे हजार सूक्तियाँ और कहावतें तो प्रचलित है दम्बर हमारे पास। लेखन की इस क्रिया को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, पल्लवन कहते हैं। अगर इस अंग्रेजी शब्दावली में इसे मिनिएचर इसे या शॉर्ट इसे या लघु इसे कह सकते हैं और हिंदी में लघु निबंध कह सकते हैं। इसमें मूल वाक्यों में आए जो भी विचार सूत्र है उनको सही सही अर्थ में पकड़ने की चेष्टा की जाती है। यहाँ यह देखा जाता है छात्र या व्याख्याता ने किसी भी गंभीर तथ्य को कितनी बारीकी से उसका अवलोकन किया और गहराई में उतर उतर कर उसको समझा और अपनी भाषा में उसे कितनी दूर तक सुस्पष्ट कर सकता है उसे ये बताया हुआ है। तो ये पल्लवन का लिख दीजिएगा परिभाषा। आप पल्लवन का देखिए महत्व के बारे में बताया हुआ है या फिर विशेषता पूछेगा तो आप ये भी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो पल्लवन की व्याख्या और भावार्थ के जो तात्विक अंतर को समझ लेना चाहिए। पल्लवन और व्याख्या दोनों में सन्निहित भाव जो होते हैं अथवा विचार का विस्तार होता है, किंतु पल्लवन में तो अपने लिए मातृभाषा भी होती है। किसी भी भाषा या किसी को मातृभाषा को बुरा मानना या समझना जो मनुष्यता नहीं बल्कि कह सकते हैं विद्या प्रेम नहीं, बल्कि ये क्या होती है, संकीर्णता और निष्ठा है। फिर हर भाषा का अपना एक साहित्य होता है और साहित्य जो है वो मानव मात्र के प्रेम का ही वस्तु होता है। संसार के कोने कोने में अनगिनत भाषाएं और लिखी जाती है और जिनकी अपनी एक प्रकृति होती है और अपने अपने कह सकते हैं उच्चारण का तरीका होता है। ये सारी भाषाएं सीखी जा सकती है। हजारों विद्यार्थी विदेशी जाके या विदेश में जाके भाषाओं को या दूसरे की भाषाओं को अध्ययन करते हैं ताकि इनके साहित्य का हम लोग ज्ञान को अच्छे से प्राप्त कर सके। हर भाषा के साहित्य को अपनी क्या होती है, विशेषता होती है। उस विशेषता में किसी भी देश की मानसिकता जो रहती है वो विलक्षणता रहती है। इन सारी बातों की जानकारी के लिए विदेशी भाषाओं का अध्ययन क्या रहता है, जरूरी रहता है। कोई बुरी बात नहीं है कि अनेक भाषाओं का ज्ञान होना आवश्यक है। आपके पास अगर आप ज़्यादा कह सकते हैं ज़्यादा भाषाओं का अगर आपके पास ज्ञान तो भाई कोई बुरी बात थोड़ी है, क्योंकि इसमें मानवीय दृष्टि व्यापक, विचार जो होते हैं हमारे उदार होते हैं और अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो होते हैं हमारे दृढ़ होते चले जाते हैं। इसलिए विदेशी भाषा या दूसरी भाषा का विद्यार्थी होना कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन विदेशी भाषा या दूसरे की भाषा को पढ़ने के पहले हमें अपनी मातृभाषा और राष्ट्रभाषा का ज्ञान एकदम होना ही जरूरी है। अपनी भाषा में हृदय बोलता है, उसकी माँ की ममता, राष्ट्रीय कह सकते हैं संबंधों का माधुर्य और अपने को जानते पहचानते की सरलता होती है, अपने भाषा में अपनापन रहता है, इसलिए हमें जो विशेष श्रम नहीं करना पड़ता है, व्यर्थ की माता पेची भी नहीं करनी पड़ती और समय के साथ साथ बर्बादी भी नहीं होती। हिंदी हमारी मातृभाषा, इसलिए इसके व्यवहार में हमें जितनी सहजता, यानी इसे बोलने में जितना अच्छा लगता है या फिर कोई किसी सामने बात करने में कोई दिक्कत नहीं लगता है, उतना ही हमें दूसरी भाषा बोलने लग सकता है। तो उतनी सहजता और सुविधा का बोध विदेशी भाषा में नहीं होता है। कारण यही कि हिंदी हम घर बाहर सभी जगह बोल लेते हैं, इसे इससे हम अपने मन के जो भी बातें हैं, विचारों, उनको भी शेयर कर सकते हैं, लेकिन ऐसा विदेशी भाषा में नहीं हो सकता। इसलिए हमें हर तरह की शिक्षा का माध्यम होना चाहिए, चाहे वो अन्य किसी भाषा की शिक्षा हो या कलाकारी की हो हमारे पास। अगर हम कोई विदेशी भाषा सीखते हैं तो अपनी मातृभाषा राष्ट्रभाषा के माध्यम से ही। इसलिए जब हम किसी दूसरी भाषा सीखते हैं तो मातृभाषा के मन में जो हम सोचते हैं उसी का अनुवाद होता है, इसीलिए इसके बिना हम रह नहीं सकते हैं। यह हमारे दैनिक जीवन के साथ घुली मिली रहती है, जैसे दूध में पानी घुलना होता है, उस तरह मातृभाषा भी हमारी माँ का संस्कार, उसका प्यार और मिठास होता है। अतः अपनी जो भाषा है वो सबसे ऊपर नहीं सर्वोपरि है। भाषाओं के अध्ययन में इसी का सबसे ऊंचा स्थान होता है। यही कारण है कि सभी देश, जो सभी सब देश में शिक्षा जो है वो मातृभाषा के रूप में यहाँ पर दी जाती है। अगला पॉइंट बताया वो आप सभी बच्चों को कि विदेशी भाषा सीखी जा सकती है पर वो कभी भी अपनी नहीं हो सकती। या अगर जैसे आप बोलते हैं इंग्लिश, भाई कितना भी हो जाए वो अपनापन का फीलिंग नहीं देगा। वो मस्तिष्क की वस्तु हो सकती है लेकिन हृदय की वाणी कभी नहीं हो सकती। उसमें माँ की ममता, पिता का प्यार, पड़ोसियों का स्नेह और हमारा जो मन है या हमारे देश का जो दर्द है वो उसमें कभी भी व्यक्त नहीं हो सकता। आज अगर अंग्रेज हम पर जबरदस्ती लदी है, अंग्रेजी पर फल ये है कि लाखों विद्यार्थी जो अंग्रेजी में ही फेल हो रहे हैं। लादी की कोई भी विदेशी भाषा जो है समाज और देश के स्वाभाविक विकास में क्या रहती है, हमेशा बाधक होती है। फिर चाहे वो भाषा को अन्य विद्याओं को जानने का एक माध्यम है, अपने भाव प्रकट करने का एक जरिया होता है। बचपन की जानी समझी मातृभाषा को अपनी पढ़ाई लिखाई या काम कारोबार का माध्यम ना बनाकर अंग्रेजी को बनाने से, अंग्रेजी सीखने से हमारे 10 से 12 साल लगभग बर्बादी हो चुके हैं। आज अंग्रेजी का माध्यम रखने के लिए देश के हर विद्यार्थी यानी इस देश के 10 से 12 वर्ष बर्बाद हो रहे हैं। क्या इस बर्बादी को देशभक्ति में गिना जा सकता है? क्या लगता है आपको? आप जरूर बताइएगा इस सवाल का जवाब लास्ट पे जो पूछा गया आपसे। देखिए ऊपर हमने संक्षेपण तो पढ़ लिया था कि संक्षेपण का प्रश्न कैसा आ सकता है, लेकिन अगर आपको बोला जाए कि संक्षेपण की परिभाषा दीजिए तो कैसे लोग लिखिएगा। तो इसी तरह देखिए हम जाने की कोशिश करें संक्षेपण की परिभाषा। तो किसी भी विस्तृत विवरण यानी कोई विस्तारपूर्वक कोई बात लिखा हुआ है, सविस्तार व्याख्या किया हुआ वक्तव्य है, कोई पत्र व्यवहार है या फिर लेखक के जो तथ्य और निर्देशों में ऐसे संयोजन को हम लोग क्या कहते हैं, संक्षेपण का नाम दिया गया है, जिसमें अप्रासंगिक, पुनरावृत्ति, अनावश्यक बातों को त्याग कर और सभी अनिवार्य जो भी उपयोगी बातें हमारे पास उनके मूल तत्वों का प्रभावपूर्ण जो रूप होता है वो क्या कहलाता है, संक्षिप्त संलग्न ऐसे संकलन कहलाता है। इस परिभाषा के अनुसार कहा जाए तो संक्षेपण एक क्या है, स्वतः पूर्ण रचना है, उसे पढ़ लेने के बाद मूल बिंदु को पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं रहती है। सामान्यतः संक्षेपण में लंबे चौड़े क्या होते हैं, विवरण, पत्राचार आदि की सारी भाषाओं को अत्यंत ही संक्षिप्त रूप से और क्रमबद्ध रूप से उसे लिखा जाता है।
इसमें हमें कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक विचारों, भावों और तथ्यों को प्रस्तुत करते हैं। वस्तुतः संक्षेपण किसी बड़े ग्रंथ का कह सकते हैं संक्षिप्त संस्करण नहीं, बल्कि बड़ी मूर्ति का लघु अंकन और कह सकते हैं छोटे चित्र का या बड़े चित्र का एक छोटा सा चित्र होता है हमारे पास। इसमें मूल की कोई भी आवश्यकता जो होती है वो नहीं हो पाती, आवश्यकता बातें छाट कर निकाल दी जाती है और मूल्य बातें यहाँ रख ली जाती है। यह काम सरल नहीं, इसके लिए आपको क्या चाहिए, निरंतर अभ्यास होना चाहिए, तभी आप उसको क्या करते हैं शॉर्ट में लिख सकते हैं, वरना लिख नहीं लिख सकते हैं। अगला बताया, पूछा जा सकता है कि संक्षेपण के बताइए गुण बताइए। तो संक्षेपण के क्या क्या गुण होते हैं तो यही जानते हैं हम लोग सबसे पहले। तो संक्षेपण का मानसिक एक क्या है, हमारा मानसिक प्रशिक्षण है तथा मानसिक व्यायाम है। इसके कुछ यहाँ पर गुण बताए हुए हैं, जैसे पहला हमारे पास पूर्णता। संक्षेपण जो स्वतः पूर्ण होनी चाहिए। संक्षेपण करते समय इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि उसमें कहीं कोई महत्वपूर्ण बात छूट नहीं जाए। इंपॉर्टेंट बात को आवश्यक और अनावश्यक भी इसमें कोई ना कोई कह सकते हैं च समझ के हमारे पास उसमें दोनों डिफरेंस समझना पड़ेगा। या या अभ्यास से ही हमारे पास संपन्न हो सकता है और खूब सोच समझकर हमें उसको मूल अवतरण या संदर्भ में संभव है। संक्षेपण उतनी भाषा जो लिखनी चाहिए ना ही घटानी चाहिए जितना उसको जरूरत पड़ता है, ना मुख्य उसमें कम रह जाए ना ही उसमें कुछ बढ़ाई जाए। जितना जोर दिया गया उसी के अनुसार आपको लिखना पड़ता है। तो उसे कह सकते हैं हमारे पास लिखे लगे अनुपात में संक्षिप्त में जिस विषय या फिर कह सकते हैं विचार को लिखना पड़ता है, ऐसे ही ना संक्षिप्त में लिख दिया जाए और कुछ कम हो जाए तो संक्षेपण, व्याख्या, भावार्थ आदि क्या है हमारे पास बिल्कुल यहाँ पर भिन्न होते हैं। अगला हमारे पास है यहाँ पर पहले हमने पढ़ा पूर्णता, ये हमारे पास संक्षिप्तता। तो क्या बताया हुआ देखिए यहाँ पर कि संक्षिप्तता संप्रेषण का एक प्रधान गुण है, यद्यपि उसके आकार का निर्धारण और नियमन संभव नहीं है, तथापि संप्रेषण को सामान्यतः मूल का तृतीयांश माना गया है। इसमें व्यर्थ विशेषण, दृष्टांत, उदाहरण, व्याख्या और वर्णन नहीं होने चाहिए। लंबे लंबे शब्दों और वाक्यों के स्थान पर सामासिक जो चिन्ह होते हैं उन्हें लगाकर छोटा बना लेना चाहिए। यदि शब्द जो निर्धारित हो तो उसे कह सकते हैं संक्षेपण में उसी समय रख देना चाहिए, किंतु इस भाषा का एकदम इस बात का ध्यान होना चाहिए कि हमारे मूल में कोई भी आवश्यक बात यहाँ पर नहीं छूट जाए, ये सबसे जरूरी कंडीशन है। अगला हमारे पास स्पष्टता, तीसरा पॉइंट जो हमारे पास लिखना है वो स्पष्टता। संक्षेपण की अर्थ व्यंजना स्पष्ट होनी चाहिए। मूल अवतरण का संक्षेपण ऐसा लिखा जाए जिसके पढ़ने से मूल जो भी हमारे संदर्भ है उसका अर्थ पूर्णता और सरलता से स्पष्ट हो जाए। ऐसा ना हो कि संक्षेपण का अर्थ स्पष्ट करने के लिए मूल संदर्भों को ही पढ़ना पड़ जाए, इसलिए स्पष्टता के लिए पूरी सावधानी रखने की हमें जरूरत पड़ती है। संक्षेपक यानी जो प्रेसी राइटर होते हैं उनको यह बात रखनी याद रखनी चाहिए कि संक्षेपण के पाठक के समान मूल संदर्भ नहीं रहते, इसलिए संक्षेपण जो कुछ लिखा जाए वो बिल्कुल ही यहाँ पर स्पष्ट होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। फिर भाषा की यहाँ पर सरलता होनी चाहिए हमारे पास। संक्षेपण के लिए यह बहुत जरूरी है कि उसकी भाषा सरल और परिष्कृत हो, यहाँ पर जो क्लियर हो या समास बहुल भाषाओं का प्रयोग नहीं होना चाहिए। भाषा को किसी भी हालत में अलंकृत नहीं होना चाहिए, जो कुछ लिखा जाए वो साफ हो और किसी भी तरह का चमत्कार या घुमाव फिराव करने की उसमें कोशिश नहीं की जानी चाहिए। इसलिए भाषा को या संक्षेपण की भाषा जो होनी चाहिए सुस्पष्ट और आडंबर रहित होनी चाहिए, जिसमें सरलता आ सके। फिर हमारे पास उसमें शुद्धता होनी चाहिए, कोई भी गलत कह सकते गलती नहीं होनी शब्दों में। संक्षेपण में भाव और भाषा की शुद्धता होनी चाहिए।
शुद्धता से हमारा मतलब यह है कि संक्षेपण में वे तथ्य तथा विषय लिखे जाए जो मूल संदर्भ में हो, कोई भी बात अशुद्ध या अस्पष्ट ना लिखी जाए जिसके अलग अलग अर्थ लगाए जा सकते हैं। इसमें मूल के कह सकते हैं आशय को विकृत या परिवर्तित करने का अधिकार नहीं होता और ना ही अपनी तरीके किसी भी तरह का टीका या टिप्पणी करनी चाहिए। भाषा व्याकरण के हिसाब से होनी चाहिए, ना कि आपको टेलीग्राफिक होनी चाहिए। फिर है हमारे पास प्रभाव और यहाँ पर जो क्रमबद्धता संक्षेपण में बताया बताया हुआ भाषा और में प्रभाव और क्रमबद्धता संक्षेपण में का एक क्या होता है, आवश्यक गुण होता है। भाषा या भाव जो होता है क्रमबद्ध हो और भाषा यहाँ पर प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। क्रम और प्रभाव के संतुलन में ही संक्षेपण का जो स्वरूप होता है वो ज़्यादा निखर पाता है। वाक्य सुसमृद्ध और गठित हो, प्रभाव बना रखने के लिए वाक्य रचना में जहाँ तहाँ अतः अथवा जैसे शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है। एक व्यक्ति दूसरे कैसे भाव से समृद्ध होना चाहिए, जिसमें तार्किक क्रमबद्धता यानी लॉजिकल सीक्वेंस रहनी चाहिए। सारांश यह है कि संक्षेपण तीन होने चाहिए, पहला संक्षिप्तता, दूसरा स्पष्टता और तीसरा क्या होना चाहिए हमारा क्रमबद्धता। तो तीन हिसाब से वो क्या कहते हैं हमारे अरेंज किया जाता है। अगला सवाल है संक्षिप्तता के सॉरी संक्षेपण के जो नियम है उनके पे आपको क्या करनी चर्चा करनी है। तो यद्यपि संक्षेपण के कुछ निश्चित नियम तो नहीं बना सकते हैं, लेकिन अपने हिसाब से कुछ हम लोग नियम बनाए इस प्रकार। जैसा पहला है तीन मनोयोग की आवश्यकता पड़ती है या काम जो होते हैं वो अभ्यास से ही हमारे पास संभव हो पाते हैं। अतः आवश्यक है कि संक्षेपण के लेखन की जो दृष्टि होनी चाहिए वो हर तरह की होनी चाहिए, वस्तुवादी होनी चाहिए, भावुकवादी नहीं होनी चाहिए। संक्षेपण में समानार्थी शब्द को हटा देना चाहिए और एक ही भाव या विस्तार को बार बार हम लोग दोहराते हैं। इसमें जो पुनरावृत्ति दोष से कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे वर्बोसिटी कहते हैं। उदाहरणतः आज़ादी, स्वतंत्रता हो गया, स्वाधीनता हो गया, स्वच्छंदता हो गया और मुक्ति। यहाँ आज़ादी के लिए देखिए सभी के सभी जो शब्दार्थी समानार्थी शब्द है उनका यहाँ पर प्रयोग हुआ। भाषण में प्रभाव जताने के लिए वक्ता इस प्रकार की शैली का क्या करता है, सहारा लेता है। और संक्षेपण में ऐसे शब्दों को हटाकर इतना ही लिख देना चाहिए कि आज़ादी जो है वो मुक्ति का दूसरा नाम होता है। संक्षेपण की कला जो होती है कम से कम शब्दों में लिखी जाती है। फिर बोला वो हमारे पास कि संक्षेप जो पुनरुक्ति शब्दों में नहीं बल्कि भावों तथा विचारों में भी होता है। कभी कभी एक ही वाक्य एक ही बात को विभिन्न रूप में रख दिया जाता है। उदाहरण के लिए एक प्रकार वाक्य बताया हुआ है कि रंगमंच पर कलाकार यानी क्रमशः एक एक करके आए। इस बात में क्रमशः एक एक करके भाव को दोहराता है। दूसरे शब्द में कहा जाए कि इसीलिए ऐसा हटा दिया जाए तो अंग्रेजी में इस शब्दों को हम लोग क्या कहेंगे, टूटोलॉजी के नाम से जानते हैं। तो अंत में कहा जाए संक्षेपण जो प्रयुक्त शब्दों की संख्या होती है वो हमें लिख देनी चाहिए, तो हमको पता चल जाता है कितना वर्ड में आपने संक्षेपण लिखा है। तो इस संक्षेपण का टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। अगला टॉपिक हमारे पास देखिए संप्रेषण का जो महत्व है और जो विशेषताएं अगर आपको पूछेगा तो पेपर आपको लिखना पड़ेगा। क्या है देखिए हमारे पास संप्रेषण का यहाँ विशेषता बताया हुआ है या महत्व है। तो सबसे पहले विचारों को स्थानांतरण के लिए, विचारों को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने में संप्रेषण का जो योगदान है वो बहुत महत्वपूर्ण है। प्रत्येक व्यक्ति के पास कुछ महत्वपूर्ण विचार होते हैं जो व्यक्ति अपने के लिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है, इसलिए हमारे पास विचारों को दूसरे पहुंचाने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर अगला बताया हुआ है स्वयं के, यानी खुद के नवीकरण के लिए, यानी कि वर्तमान समय में अप टू डेट रहने के अतिरिक्त और कुछ भी अधिक महत्वपूर्ण हमारे पर नहीं है। संप्रेषण के माध्यम से लोग विभिन्न प्रकार या सूचना एवं विश्व की महत्वपूर्ण घटनाओं से यहाँ पर अवगत प्रदान करते हैं और संप्रेषण जीवन के लिए यहाँ पर विभिन्न स्तरों पर लोगों की आवश्यकता एवं पूर्ति करता है तथा नवीन जानकारियों को यहाँ पर क्या करता है, साथ में प्रदान करता है। फिर शिक्षा के लिए बताया हुआ है छात्रों को पढ़ना पढ़ाने के लिए पाठ्यक्रम या अध्ययन सामग्री को लेकर शिक्षक या शिक्षक सही कर लीजिएगा, शिक्षक गलती लिखा गया यहाँ भी शिक्षक के लिए शिक्षा कर लीजिएगा, एवं छात्र में विचारों के लिए संप्रेषण की आवश्यकता पड़ती है। फिर अगला चौथा पॉइंट बताया वो हमारे पास कि जो वैश्विक या सांसारिक जो जानकारी उसके लिए जब तक व्यक्ति क्या करता है वैश्विक स्तर पर हमारे पास संबंध स्थापित नहीं करता, तब वो एक छोटी सी कैसे चीज़ों को समझ नहीं पाता। संप्रेषण के माध्यम से विश्व में होने वाले क्रियाकलापों की सूचना लोगों के पास पहुंच जाती है और संप्रेषण के द्वारा अनेक लोग संबंधी विचारों क्या करते हैं, समाधान कर पाते हैं। फिर अगला बताया हुआ मनुष्यों के लिए तो उपयोगी है ही है संप्रेषण मनुष्य के अत्यंत, इसके बिना मनुष्य का काम तो नहीं चल सकता, ना ही समाज चल सकता। संप्रेषण द्वारा मनुष्य अपनी भावनाओं तथा विचारों को दूसरे तक पहुंचने में सक्षम होता है और साथ ही साथ जो दूसरों की भावना और विचारों में अवगत रहता है, एक तरह से या एक दूसरे से संपर्क करके वो न केवल अपने ज्ञान की अभिव्यक्ति करता है और साथ ही साथ क्या करता है, वो जितना भी नई नई बातें उसे भी सीखता है। तो ये पॉइंट लिख दीजिएगा। छठा पॉइंट ये थोड़ा बड़ा है हमारे पास, क्योंकि ये सवाल देखिए बीस नंबर सवाल में पेपर पूछ सकता है। तो बताया वो मानव समाज का आधार जो है संप्रेषण के बिना या किसी समाज की कल्पना तो हम लोग नहीं कर सकते। इसका सीधा सा जवाब यह नहीं है, क्योंकि संप्रेषण जो है मनुष्य तथा मानव समाज का आधार होता है। मानव समाज और जो कह सकते हैं हमारे पास सभ्यता के विकास के साथ संप्रेषण के अनेका रूप हमें विकसित किए हैं, क्योंकि आपसी संपर्क के लिए हमें संप्रेषण वह कारगर हथियार जिससे हम अपने विचार जो होते हैं वो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पहुंचाते हैं। आज जब संपूर्ण विश्व ग्लोबल गांव के रूप में बदल गया है तो संप्रेषण की भूमिका और महत्ता साथ में भी यहाँ बढ़ चुकी है। तो सूचना संप्रेषण के ढेरों माध्यम यहाँ पर उपलब्ध होने से विश्व के किसी भी कोने में बैठे आप कहीं पर हैं तो आप उसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं, ये बताया हुआ है। पर घर दूर बैठे स्थित हो गए अपने जानने वाले संपर्कों को आज पर क्या कर सकते हैं, भावना विचार आसानी से एक दूसरे को प्रदान कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है हमारे पास कि टेक्नोलॉजी के विकास ने संप्रेषण के दायरे को बढ़ा दिया है, बल्कि उसे और भी महत्वपूर्ण बना दिया है। वर्तमान समय में संप्रेषण जो है राष्ट्रीय हमारे पास स्तर महत्ता और भी केवल बढ़ जाती है। संप्रेषण जो हमारे पास बताया हुआ है कि संप्रेषण के ढेरों माध्यम होने से विश्व में किसी कोने बैठ के आज हम कहीं भी लोगों से बातचीत कर सकते हैं, वीडियो कॉल है, ये तमाम चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। तो ये मानव सभ्यता का जो आधार है संप्रेषण का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहा, जिसे आप लिख लीजिएगा। तो आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, जिसमें मैंने जो बचे हुए कुछ क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बता दिया, जो भी सब्जेक्टिव पूछा जाएगा। बाकी आपसे बच्चों जो ग्रामर टॉपिक है, जैसे समाज पढ़ना, पर्यायवाची, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सब कुछ मैंने पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पर वीडियो अपलोडेड है, जाके देख लीजिए, आपको सारा का सारा वीडियो वहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं इस वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।